हेलो फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे बादाम शेक तो बिल्कुल मार्केट में मिलने वाले बादाम शेक की ही तरह बल्कि उससे भी अच्छा हाइजनिक हम इसे घर पर बड़ी आसानी से बना सकते हैं बादाम शेक बनाने के लिए हमें चाहिए कस्टर्ड पाउडर बीगे हुए बादाम जिसे हमने छील लिया है शकर दूद इलाइची पाउडर तो आये बनाना शुरू करते हैं तब तक हम बीगे हुए बादाम को मिक्सर के पॉट में डाल कर और इसे दूद के साथ इसका पेस्ट बनाना है तो मैंने बादाम को दूद के साथ पीस लिया है और इसमें चोटे-चोटे कंड रहे तो बहुत जादा पीसने की ज़रत नहीं इसे अब हमारा दूद भी अच्छे से उबल रहा है तो इसे कुछ देर हमें और उबालना है अब यहां मैंने फूल क्रीम दूद लिया था इसलिए बहुत ज़्यादा नहीं उबालूंगे मैं इसे चलाते हुए हिलाना है ताकि दूद तले में चिपकेना अब एक कटोरी में एक चमच हमें कस्टरड पाउडर लेना है तो बहुत ज़्यादा कस्टरड नहीं चाहिए हमें तो सिर्फ एक चमच ही काफी है और इसमें थंडा दूद या पानी में इसे घोल करो इसका पतला घ तो आप चाहे तो इसे सीधे दूद में भी डाल सकते हैं यह ऑप्शनल है अगर आपके पास नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं अब हमने जो बादाम पीसके रखे थे उसे दूद में मिला देते हैं और अच्छे से इसे हिलाना है अब इसमें थोड़ा सा दूद डाल करो इसे अच्छे से हमें निकाल लेना है इसमें डालेंगे शकर तो यहां में दो बड़े चम्मच दो से तीन चम्मच शकर डाल रही हूं आप अपनी टेस्ट के एकॉर्डिंग इसे कम जादा कर सकते हैं आप इसे टेस्ट करके देख लें अधी कम हो तो और शकर मिला दे तो हम एक हाथ से कस्टर्ड का गोल डालते जाना है और दूसरी हाथ से हमें इसे लगातार हिलाते जाना है जिससे कि इसमें गुठली ना आए और इसे कुछ देर पकाना है जिससे कि कस्टर्ड पक जाए और हमारा दूद भी थोड़ा सा गाड़ा हो जाए और इसे लगाता जिससे पाने में रखकर भी ठंडा कर सकते हैं तो अब एर थोड़ा सा पतला लग रहे होगा लेकिन फ्रीज़ में रखने के बाद यह थोड़ा सा गाड़ा हो जाएगा इसके बाद इसे फ्रीज में दो घंटे के लिए रख दे या फिर आप फ्रिजर में कुछ देर के लिए रख दे जिससे कि ये अच्छा ठंडा हो जाए तो आप फ्रिज से निकालने के बाद आप देख सकते हैं बिल्कुल पर्फेक्ट कंसिस्टेंसी है इसी तरह से चाहिए हमें अब इसे सर्व करेंगे तो मैंने काच के ग्लास में इसे डाल लिया है और उपर से ड्राइ फ्रूट जैसे पिस्ता बादा मादी से इसे गानिश करें तो ये बिल्कुल ही मार्केट में मिलने वाली बादाम शेक की तरह लगता है आप इसे एक बाद जरूर बना कर देखिएगा और वीडियो पसंद आने पर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूली धन्यवाद